नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Wi-Fi Study 2.0 पर आप में से बहुत सारे लोग Mobile Recharge कराते हैं Mobile Recharge कराते समय एक चीज देखते हैं कि आपको Mobile Recharge की Validity 28 दिन की दिखाई देती है क्या कभी आपने विचार किया है कि Mobile Company इस 28 दिन के Recharge की पीछे कौनसी स्टेटिक्स लगाती है Hopefully सोचा होगा, नहीं भी सोचा है तो मैं ध्यान दिला देता हूँ अगर हम केवल 28-28 दिन के 12 महीने तक Recharge करें तो कुल मिला करके फिर एक और महीने का Recharge करने लायक जगे बच जाती है क्योंकि अगर महीने में औसतन 30 और 31 दिन के दिन चलते रहें तो 12 महीने के अंदर अंदर 2 दिन की औसत से 24 दिन, 6 दिन की औसत से 30 दिन यानि कि एक और नए महीने का आपका Recharge बन कर आ जाता है तो कि एक साल के अंदर आप मंतली भले 28 दिन का Recharge कराते हों लेकिन वो बढ़कर के पूरे 13 Recharge के रूप में बैढ़ता है ये शिकायतें Telecom Regularity Authority of India जो की देश में ये निर्धारित करता है कि किस की Charges क्या होंगे कितनी फीस लगेगी, कितने का Recharge रखा जाएगा किस प्रकार से एक दूसरे कंपनी के साथ competition enough रहेगा या नहीं रहेगा इन सब पर निर्धारन करने वाली जो सरकारी एजनसी है उसने लोगों के द्वारा प्राप्त शिकायतों पर निर्ने लेते हुए सारी कंपनियों से कहा है कि देखो आपका जो प्लान है वो ठीक है हमें इससे कोई अतराज नहीं है लेकिन एक मन्थली प्लान जरूर निका लिए मन्थली प्लान से मतलब है तीस दिन का प्लान जरूर निकालिए अब आप पुछेंगे कि तीस दिन का प्लान निकालने से हमें क्या फायदा ओव्यसी बात है तेरा रिचार्ज के जगए आपको बारा रिचार्ज करने पड़ेंगे सुनकर तो एक दाँ ऐसा लगता है कि सौटेड है सारा मामला लेकिन क्या लगता है आपको ट्राइ ने क्या पहली बार का ऐसा नहीं मैंने आज से कोई 6-7 मेंने पहले भी आपको ये सेशन में कवर किया था उस समय भी बताया था try तब से कह रहा है कर लो कर लो कर लो लेकिन companies है कि कर ही नहीं रही है बड़ा logical सवाल फिर बनता है कि बहुँ ऐसी क्या बात है कि सरकारी agencies की बात नहीं मान रही है कि आज के लिए private companies पैसा नहीं है BSNL भी कह रहा है कि सब बैट नहीं पा रहा है मामला बोले क्यों नहीं बैठ पा रहा है बोले यह जो आपने 30 दिन का क्लॉज रखा है ना इसमें बहुत बड़ा पेच फसा हुआ है आपको जानके आश्चरे होगा जनवरी में अप्रेल में इन सभी समय पर अलग अलग समय पर ट्राई ने कंपनीज को कहा और हर बार कंपन कि अंदर कुछ दिन तो ऐसे बच जाएंगे जिसके अंदर रिचार्ज नहीं होगा ओविस ही बात है आपके 31 दिन का भी तो महिना आता है फिर क्या कीजिएगा नंबर एक बात फिर दूसरी तरफ से कंपनीज पूछती है कि ठीक है आपने अगर 30 दिन का प्लान ले भी दि फाइनली ट्राई ने अपने द्वारा एक फाइनल आंसर दिया है जिसके लिए आज हमने ये सेशन बनाया है और ट्राई ने का देखो दिमाग ज़्यादा लगाने की जरुवत नहीं है मंत्री रिचार्ज का एक पैकेज बनाओ उसमें 30 दिन का मतलब 30 दिन है हर आज तारी के दिन वो रिचार्ज खतम हो यानि मन्थ तू मन्थ चले एक ऐसा सब्सक्रिप्शन होना चाहिए लोगों ने का ठीक है सर कर तो देंगे हम इसमें भी परिशानी है साब भले बताओ क्या है मालो महीने के अंदर ये घटना जो है ये 31 तारीक की होती फिर क्या कीजिएगा म कमपनीज ने फिर क्वेश्टन ट्राई के सामने रखा ट्राई ने जवाब दिया देखिए बात ऐसी है आपको अगर ये दिक्कत है ना तो इसका समधान ये है कि रिचार्ज मन्थली होगा मन्थी जो आखरी तारीक होगी उस दिन तक वो रिचार्ज खतम हो जाएगा फिर कमपनीज ट्राई से अड़ गई सरमान लो किसी ने 28 तारीक कोई कराया था रिचार्ज अब 28 को कराया था फरवरी में फरवरी के बाद 28 मार्च को वैलेडिटी खतम हो गई उसका तो रिचार्ज टेक्निकली पूरा-पूरा मार्च चलना चाहिए था फिर क्या होगा कोई समाधान मिल सकता है तो यह है कि आप लोग एक तो 30 दिन का प्लान बनाईए या फिर ऑप्शन यह वाला रखिए कि मन्त के एंड तक वो प्लान चलेगा चाहिए 28 का हो चाहिए 31 का हो सब कुछ होचपोच हो रखा है इस बीच में भी ट्राई ने 60 दिन की महलत दिये हैं मेरे पास में मुझे 30 दिन या 30 दिन से अधिक का मॉडल चाहिए चलिए विस्तार से इन सारी खबरों की चर्चा सिलसलेवार तरीके से करते हैं और सारी बातों को समझने का प्रयास करते हैं आपके सामने यहाँ पर कुछ नियूस कटिंग्स हैं जिसमें दिखाई जा र इन कंपनीज ने सौर्टेड करके तरीके से निकाला हुआ है 28 दिन का प्लान लाइए पूरा साल भर में जितने भी दिन हैं उसके एसाब से 13 रिचार्ज करिए काम चल जाता है अब कंपनीज को एक special और combo voucher लेकर के आना पड़ेगा जो कि 30 दिन की validity के साथ आएगा और अग आईश की पालना नहीं करी तो फिर try कोई action लेगा ट्राई ने अपने द्वारा ये जानकारी जैसे ही market में दी एक press release के माध्यम से ये जानकारी निकाली कि regarding available recently launch voucher of 30 days validity and renewable on same date of every month यानी आप तो दो option दिये जा रहे हैं या तो 30 दिन का एक plan निकाली आप recharge voucher निकाली है या फि ये किसी ने इस तारीक को किया है तो अगले महीने इसी तारीक को फिर से recharge कर पाए ऐसे भी voucher निकाली है कहने का मतलब ये नहीं है कि बाकी plan बंदो जाएंगे 28 दिन वाले offer बंदो जाएंगे एक और offer निकालना पड़ेगा आप पूछेंगे सर इस पारे में दिक्कत क्या है companies को, companies को बहुत दिक्कत है, companies का सबसे बड़ा claim ये है, सर आपने तो कह दिया आदेश की पालना हो, लेकिन हम अगर कोई भी plan निकालते हैं तो जब तक इसका proper advertisement नहीं होता, तब तक plan बिकता नहीं है, आपको मालूम मना चाहिए, जब भी company कोई plan release करती है, तो उसका बड़ी नितिकत परिवर्तन की cost बहुत ज़्यादा आती है, तो ऐसी इस्तिती में companies इसी इसके लिए time भी माग रही हैं और मना भी कर रही हैं, तो companies की अप्राइस सुन नहीं रहा है, ट्राइन ये आपको हाला कि दिखाई तो देगा नहीं कि इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है, मैं से 30 दिन करना होता है, तो हम पहले ही कर देते, मुद्दे ये हैं कि हमारे पास में 30 दिन के बाद भी साल भर के अंदर पूरे की पूरे 12 रिचार्ज से काम नहीं चल रहा है, 30 दिन कर लीजे तब भी आपके 6-7 दिन महीने के बचे रह जाएंगे, फिर आप कहेंगे कि यह ग किसी ने 15 तरिख को रिचार्ж कराया, तो अगले मैंने 15 को रिचार्ज कराना पड़ेगा, तो इस प्रकार के दो मॉडल आपों लोग और लेकर आईए, इस प्रकार से मोबाइल टेरिफ के अंदर ट्राही ने डा काही है, तो इसका पुराना इतियास हम ने खंगाला, कि ट् साथियों ट्राई कर रहा है 27 जनवरी 2022 की न्यूज है मैंने यह आपको पहले भी पढ़ाई है इसके बाद में जब किसी ने नहीं सुना तो ट्राई ने फिर 30 दिन की वैलिडिटी एक अप्रेल 2022 को भी फिर से अपनी द्वारा खाबर निकाली किसी ने नहीं सुना सब नहीं Association of India है जिसको की आप लोग जानते हैं COAI के नाम से उन्हांने अपने द्वारा सारी परिशानियों को रखा उन्हांने कहा कि expiry of tariff voucher recharge on 31st of March May, August, October would happen on the subsequent month that is on 30th April, June, September and November तो ऐसी इस्तिति हम करें क्या अगर आपने हमको ऐसी इस्तिति दे दी तो देखिए हाना कि ट्राई न इनके सारे प्रशनों का अब जवाब दे दिया है जो परिशानिया थी वो मैंने आपको बता दी कि 28, 29, 30, 31, 4 अलग-अलग डेट हैं मन्त को कैसे काउंट करोगे तो उन सब के लिए try ने समाधान दे दिया है अब तो मतलब मूल तो जड़ मैंने आपको बताई दिये कि क्य होगा तो try ने जो कहा वो केवल ये है कि आपके पास दो options हैं उनको अपनाईए और काम को आगे बढ़ाईए तेलिकॉम companies ने हाला की 30 दिन वाले planche launch करने की कौशिश भी की लेकिन वो उसको survive करवा नहीं पाई ये तो हुआ एक update अब एक जो खबर है ना वो थोड़ी सी इंटरनेट के लिए आप data plan डला लेते हैं और फिर आप WhatsApp, signal या फिर किसी और service provider के माध्यम से free of cost call करते हैं जब आप calling के लिए किसी internet service provider का उपयोग करते हैं तो technically आपने voice call पर dependency बहुत कम कर ली आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आज भी video call के लिए WhatsApp का यूज करते है Ultimately पड़ी जो companies चल रही है, Voda, ये जितनी भी companies चल रही है, GEO, Voda, Airtel, इनका कहना है कि हमारा voice call के प्रती लोगों को डराने धमकाने का मामला ही खतम हो गया है ट्राय ने कहा ये सुनवाई भी हम आपकी करेंगे, शायद चौकाने वाला फैसला भी आ सकता है, फैसला क्या? फैसला ये कि अब आपका जो ये इंटरनेट के थू होने वाला call है इस पर भी चार्ज लग सकता है इधर देखिए, कुछ न्यूज की चर्चा चल रही है और सच बताएं, ये आज की न्यूज है और इस न्यूज के बाद में चिंता इस बात की बढ़ रही है ट्राय का जो यहाँ पर सबसे बड़ा स्टेंड है वो ये है कि हम regulatory authority हैं, अब बातचीत चाहे कैसे भी तरीके से होती हो तो होने के बाद में हमको regulate करने का अधिकार है चाहे वो किसी भी अब के थुरू होती हो ये थोड़ी है कि हमारे voice call होंगी तो ही हम regulate कर पाएंगे किसी भी प्रकार का call हो तो हमें regulate करना है और अगर जनाब ये regulate हो गया तो ये मान कर चलिए कि इंटरनेट की जो टेलीफॉन की बतब यह जो है ना इंटरनेट टेलीफॉनी रिकमेंडेशन ट्राइवास नॉट एकसेप्टेड वाई डिपार्टमेंट आफ टेली कम्यूनिकेशन उन्होंने कहा है कि भाई अगर ये काम बैठ गया तो आने वाले टाइम पर आपको कॉलिंग के लिए वाटसेप कॉलिंग के लिए भी पैसे देने होंगे आप पुछेंगे कोच दिन पहले तो आपने पढ़ाया था कि वाटसेप फेस्बुक ये पेड़ होने जा रहे हैं अब आप कहरें कि ये उस कंपनी के दोरा निर्णे लिया जाएगा कि सरकार के दोरा प्लान बेचते समय इस परकार के निर्णे लिये जा सकते हैं खैर ये अभी चर्चा में है अभी आदेशित किया गया है क्या होगा क्या नहीं होगा ये अलग बात है फिलाल के लिए था हम यहीं कह सकते हैं कि आपको नया रिचार्ज वाउचर मिलने जा रहा है फिलाल के लिए इतना ही जानकरी पसंद आई हो, काम की हो तो इसे सबी साथियों से शेयर करिएगा मैंने एक टेली कम्यूनिकेशन कंपनियों का थोड़ा विचार प्रशार कर दिया है ताकि प्लांस जब आएं तो उन्हें इन सेशन्स की वज़े से मदद मिल जाए इस कंडेंट की पीडिएफ मेरे टेलिग्राम चैनल अंकेत अवस्ती सर या जी के वाई अंकेत अवस्ती सर जो की वेरिफाइड टेलिग्राम चैनल से उन पर मिल जाएगी इसके साथ साथ यदि आप में से कोई भी साथी UPSC के तैयरी करना चाहता है तो अनकेडमी पर टॉप एडुकेटर्स के द्वारा क्रियेटिड वाइड वराइटी ऑफ एडुकेटर्स के साथ में फ्लेक्सिबल कोर्से के साथ में अनलिमिटेड व्यून और लेक्चर की सब के साथ में आपको कोर्से अविलेबल कराये जा रहे हैं इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स के द्वारा आपके लिए कोर्स क्रियेट किये जा रहे हैं और सबसे इंपोर्टन चीज यह है कि आप लोगों के लिए अनकेडमी पर अंकित 10 रेफरल कोर्ड यूज करने के के अरौन पड़ रहा है और 24 महीने का प्लस में कोर्स 62,000 के अरौन पड़ रहा है 24 महीने का कोर्स है ठीक है इन कोर्से में अगर सवाल पूछी जाए कि सब हमारे नए बैचिस कब से हैं तो 15 सेप्टेंबर से आपके लिए नए बैच शुरू हो रहे हैं आप इसमें एंडर कर सकते हैं bilingual courses हैं आप इनके अंदर join करके पढ़ाई कर सकते हैं एक और चीज़ जो यहां पर है वो यह कि यदि आप में से कोई भी विद्यार थी 20% के अलावा भी scholarship चाहता है तो इस 18 सेप्टेंबर को आपके लिए एक test रखा गया सोबे 11 बजे free of cost test है combat के नाम से आप इसम सेंट तक की scholarship आप यहां पर gain कर सकते हैं बहुत सारे आकरशक उपहार यहां पर distribute किया जाएंगे UPSC ने UPSC मेंस को धियान में रखते हुए proper test series का option शुरू किया है जिसमें भी आप participate कर सकते हैं जिसके through आपको test options मिलते हैं Iconic subscription different क्यों है तो इसके बारे में मैं आपको बता दूँ क्योंकि यहां पर proper live mentorship, daily means answer writing, accessibility to daily content, chat based doubt solving, study booster session, physical notes और live doubt solving sessions मिलते हैं और proper mentor आपको अलग से मिलता है इस वजए से Iconic subscriptions ठोले different होते हैं course को purchase करने में यदि आपको किसी financial मदद की आवशकता हो तो अनकेडमी आपको देता है 0% interest rate पर loan facility जिसका आप lab ले सकते हैं और course purchase कर सकते हैं अधिक जानकारी के लाप हमारी technical team को 787815882 पर भी call करके loan facility की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं आपका समय शुभू दैन्य वाद